दिल्ली एनसीआर में बढ़ता प्रदूषण जानलेवा स्तर पर जा पहुँचा है। गुरुग्राम में भी इसका असर देखने को मिल रहा है, जिसको देखते हुए हरियाणा सरकार जल्द ही ऑड-ईवन को लागू कर सकती है। जी हां, दरअसल मुख्यमंत्री Manohar Lal Khattar ने इसकी खुद जानकारी दी। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि प्रदूषण कम करने के लिए विकल्पों को तलाशने और उन पर काम करने के लिए इंजीनियरों, गुरुग्राम नगर निगम आयुक्त और डीसी की एक समिति तैयार की गई है। मुख्यमंत्री ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि ये बढ़ता प्रदूषण स्वास्थ्य के लिए बेहद हानिकारक है, जिसको लेकर सरकार इस दिशा में काम कर रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने भी कई निर्देश दिए हैं, जिसके तहत स्कूल, कॉलेज, पुराने वाहनों, थर्मल प्लांट को बंद किया जा रहा है। वहीं उन्होंने कहा कि अगर ऑड-ईवन पर सहमति बन जाती है तो इसे जल्द लागू कर दिया जाएगा। फिलहाल इस वक्त एक समिति बनाई गई है जो इस प्रदूषण से निपटने के लिए विकल्पों को तलाश रहा है। तो ऐसे में आपको बता दें, हरियाणा सरकार भी लगातार सक्रिय हो चुकी है और ऐसे में बढ़ते प्रदूषण को लेकर ठोस कदम उठा रही है। सीएम खट्टर ने प्रदूषण पर अब ये कमेटी का गठन तो कर दिया है, साथ ही आपको बता दें कि गुरुग्राम में भी अब ऑड-ईवन लागू हो सकता है।